कॉलिज के अखाडे में खूनी खेल सिर्फ रे कोच का मौत वाला तां कुष्टी के रिंग में गूलियों की बारिश खेलाडियों के सामने नरसंगार तरिंदे कोच का खूनी कांड थाए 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 वो ताबर तोड गोलियां चला रहा था और एक के बाद एक लाशें किर रही थी इससे पहले की कोई कुछ कर पाता उसने लाशों के ठ्धेर लगा दिये दास्तान रोहतक के दरिंदे कोच की है एक ऐसे सिर्फेरे कोच की है जिसके हुनी खेलने सारे शेहर में फैला दी है संसनी कौन है वो कोच जिसने हर्याणे के रोहतक में लाशों के ढ sloppy설 लगा दिये कौन है वो दरिंदा जिसने पाँच लोगों की सरे आम हत्या करती संसरी में आज हम आपको ये अलगू आज हम आपको दिखाओंगे एक कोच का वो खुनी चेहरा जिससे किसी को भी डर लग सकता है तारीख 12 फरवरी रोतक के जाट कॉलेज के जिमनेजियम में खिलाडियों की फीड लगी थी कुष्टी के रिंग में पहलवान अलग-अलग दाओं के जोर आजमाईश कर रहे थे पहलवानी की ये प्रैक्टिस कोच मनोज मलिक की निगरानी में हो रही थी मनोज खिलाडियों को कुष्टी की बारी क्या समझा रहे थे लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि कुष्टी के इन दाओं पर बहुत जल्द मौत का आटैक होने वाला है मनोज बेखबर थे वो अपनी पत्नी साक्षी और चार साल के बेटे के साथ खिलाडियों की प्रैक्टिस देख रहे थे और मौत उनकी और तेजी से कदम बढ़ा रही थी और फिर चंद सेकेंड बात जो हुआ उसने हाहाकार मचा दिया मनोज जाट कॉलेज के जिस जिमनेजियम में खिलाडियों को कुष्टी की ट्रेनिंग दे रहे थे उसी जिमनेजियम में मौत बन कर आया एक दूसरा कोच सुकविंदर और फिर उसने मनोज को निशाना बना कर कोलियां चलानी शुरू कर दी गोली मनोज के सिर में लगी और वो वहीं धेर हो गए मनोज को बचाने के लिए पत्नी साक्षी दोल कर सामने आई तो कातिल कोच ने उसे भी गोली मार दी और फिर साक्षी भी तड़ब कर धेर हो गए दोनों लोगों की हत्या के बाद भी कोच सुखविंदर का गुस्सा शान्त नहीं हुआ उसने मनोज के चार साल के बेटे को भी गोली मारी और वो भी घायल होकर जमीन पर गिर पड़ा सुखविंदर के खूनी खेल को देखकर जब मौके पर मوجود कुछ खिलाडियों ने उसे पकड़ने की कोशिश की तो सुखविंदर ने उनके उपर भी गोलीयों की बाच्छार कर दी और फिर तीन और लोग बे मौत मारे गए मारे गए इन लोगों में बच्चों को कुष्टी की ट्रेनिंग देने वाला कोच सतीश कोच प्रदीप और एक महिला खिलाडी पूजा की भी मौत हो गई दिल देहला देने वाली इस वारदात की खबर जब रोह तक पुलिस तक पहुंची तो पुलिस की एक टीम फौरान मौका वारदात पर पहुंच गई और फिर सामने आई दो कोच की रंजिश और खुनी इंतखाम की वो कहानी जिसे सुनकर हर कोई सन रह गया ये तस्वीरे कोच सुक्विंदर के खुनी खेल के चंद बलों बात की है पुलिस जब तक यहां पहुंची सुक्विंदर जाट कॉलिज के डीपी आई मनोज मलिक के साथ उनकी पत्नी साक्षी, कोच सतीश, कोच प्रदीप और रेसलर पूजा की हत्या करके फरार हो चुका था चानवीन में पुलिस को पता चला है कि सुक्विंदर ने सुक्विंदर को रंजिश की वज़ह से अंजाम दिया है पुलिस के मताबिक एक महिला खिलाडी ने कुछ दिन पहले कोच सुक्विंदर के खिलाफ जाट कॉलिज के डीपी आई मनोज से शिकायत की थी खिलाडी की शिकायत के बाद मनोज ने सुक्विंदर को कोच के पत से हटा दिया था और इसी बात का बदला सुक्विंदर ने दिल रहला देने वाले इस कांड से लिया है शुक्रवार शाम करीब साड़े साथ बजे रोतक के जाट कॉलिज में उस वक्त हड़कंप मच गया जब एक के बाद एक चली गोलियों में पांच लोगों की मौत हो गई इस वक्त हम उसी जगह पर मौझूद हैं जहाँ पर इस पूरी वारदात को अंजाम दिया गया था परसल ये जाट कॉलिज का अखाड़ा है और यहीं पर ये पूरी वारदात हुई है आपको बता दें कि ये जो वारदात है वो अखाड़े में हिस्सेदारी को लेकर के हुई है कोच मनोज और कोच सुकविंदर के बीच में पिछले काफी समय से अखाड़े में हिस्सेदारी को लेकर के विवाद चल रहा था बताया जा रहा है कि कल शाम को करीब साड़े साथ बजे कोच सुखविंदर यहाँ पर पहुंचा और उसकी मनोज से बहस हो गई इसी बहस के बीच में सुखविंदर ने अचानक से गोलिया चलाना शुरू कर दिया पुलिस के मताविक मनोज मलिक ने महिला खिलारी की शिकायत के बाद सुखविंदर को टर्मिनेट कर दिया था उसने सुखविंदर को बच्चों को ट्रेनिंग देने से साफ मना कर दिया था और इसी बात से वो बेहत खफा था कल शाम को जब मनोच खिलाडियों को कुष्टी की ट्रेनिंग दे रहे थे तब ही सुखविंदर वहाँ पहुँचा पहले तो मनोच से उनकी गर्मा गर्मी हुई और फिर उसने सीधे मनोच को गोली मार दी मनोच को बचाने के चक्कर में वहां मौजूद उनकी पत्नी साक्षी भी मारी गई बागने के दर्मियान सुखविंदर ने कोच सतीश और प्रदीब के साथ माईला के लाड़ी पूजा की भी जान ले ली क्योंकि ये लोग सुखविंदर को रोकने की कोशिश कर रहे थे प्राइमा फेसाई यही पता चला है कि इसी रंजिश की वज़ा से उसने कल यहां पर आकर इस गटना को अन्जाम दिया है यह बहुत सीरियस इंसिडेंट हुआ है यहां पर क्राइम का पुलिस के मताबिक दरिंदे कोच सुखविंदर के खूनी खेल में पाँच लोग भी मौत मारे गए है इस हमले में जान गवाने वाले मनोच और उनकी पत्नी साक्षी का चार साल का बीटा भी बुरी तरह से घायल हो गया है गोली उसकी आँख में लगी है कुछ और खिलाडी भी खायल है जिनका इलाद चल रहा है सुखविंदर तक पहुँचने के लिए पुलिस ने उसके उपर एक लाक रुपए का इनाम भी रखा था और आकरकार पड़ी मशक्कत के बाद वकड़ा गया दरिंदा कोच सुखविंदर पुलिस के मताबिक सुखविंदर की गरफतारी के बाद उससे पूछ ताच की जा रही है और जल्द ही इस पुनी कांड के रहस्यों का सारा सच सामने आ जाएगा कि ऐसा कुछ घटित हो सकता है नहीं कभी नहीं कभी हमारे नहीं हमारे संग्यान में कभी भी कोई किसी तरह का नहीं था एक कोच दरिंदा बन गया उसने पांच लोगों को गोली मारती सरयाम उनकी चान लेली लेकिन अब वो पकड़ा गया है पुलिस उसे पूछ ताच कर रही है वहीं उसके खूनी खेल के बाद पीडित परिवार मातम में टूबा है एक कोच इतना बिरहम हो सकता है उन्हें अब भी ये यकीन नहीं हो रहा है पुलिस के मताबिक मनोज मलिक जाट कॉलेज में डीपी आई थे उनकी पतनी साक्षी रेलवे में नौकरी करती थी इसके अलावा मरने वाले सतीश कोच थे जो यहाँ कूचिंग का काम करते थे प्रदीप मलिक जिनकी मौत हुई है वो भी रेलवे में थे और अक्सर प्राक्टस करने के लिए जाट कॉलेज में आते थे इसके अलावा एक मतुरा की छात्रा थी पूजा जो बतौर स्टूडेंट यहाँ पर रेस्लिंग की ट्रेनिंग कर रही थी और अब इन तमाम लोगों के घरों में मातम पसरा है पहले उसकी कोई शिकायत नहीं गीती महरे पास में बस इतना ही गया था कि मैं आ रही हूं मेरे चोट लगी हुई है दो मैड़े उसके नैशनल में फिर जी बस वो घर जाने पाई थि उनके किर साम की त्यारी थी जाने की बस वो अपने रूम पहनी जा पाई इतने में उनने भुला लिया और एक-एक करके खत्म कर दिया पूजा के परिवार वालों की माने तो पूजा ने कोच मनोज मलिक और सुखुंदर के जगड़े के बारे में उन्हें कभी कोई जानकारी नहीं दी थी और अब बेटी के मर्डर के बाद इनकी पूरी दुनिया वीरान हो गई है सुखुंदर के खूनी खेल में मारेगा सतीश के पिता का कहना है कि आरोपी सुखुंदर और उनके बेटे सतीश 20 साल से एक दूसरे के दोस्त थे सुखुंदर ने ऐसा क्यों किया इन्हें भी समझ में नहीं आ रहा है इस खुनी कार्ण में अपने बेटे मनोज और पहुष साक्षी को खुंदर ने रहा है होने वाले मनोज के पिता की माने तो उन्हें भी अपने बेटे और सुखुंदर के विवादों की जानकारी नहीं थी सुखुंदर के इस खुनी खेल ने इस बज़र्ग पिता की जंदगी को भी वीरान कर दिया है कि वह आप रक्तिस कराने नहीं आओगे वह इतनी बात थी और शेजार को कुछ भी नहीं है और अब मिलिए रोह तक के उस पत्रकार से जिसे कोच सुखुंदर ने वारदात वाली सुभा ही बताया था कि अब वो जाट कॉलेज के जिमनेजियम में बच्चों को कुष्टी की प्रैक्टस नहीं करवा पाएगा क्योंकि कॉलेज के DPI मनोज से उसका विवाद है लेकिन वो विवाद इस खूनी मुकाम तक पहुँच जाएगा ये किसी ने भी नहीं सोचा था कल मैं स्टोरी सूट करने के लिए शुगाया था और मैंने स्टोरी शूट भी की थी यहां जो मृत इक मनोज है मनज मलीक जो जो कोच है भी मौजू थे सुकविंदर मोजू था और प्लेयर मुझे होते हैं तो जिस तरह से आमनेश करने के बाद और स्टोरिय कंपविट करने पाद हमारी यहां पर सुक्विंदर से बाथ जी सुक्विंदर नेए हमारे OF काह की आप शायद मैं यहां दिकाई नदू तो हमने अच्छा कमाते हैं लेकिन हमारे पास इतना जरिया नहीं है तो उस हिस्यदारी पे इनका कहिन कहीं जगड़ा था और उस जगड़े को लेकर हमें भी यह इलम नहीं था कि मतलब रात को इस तरह की घटना घट जाएगी और सुबह यहां सनाटा पसर जाएगा एक कोच की दरिंदगी की वारदात पर रोतक के तमाम लोग सन नहीं हर कोई स्खोनी वारदात का पूरा सच जानना चाहता है ऐसे में अब देखना यह है कि पांच लोगों की जान लेने वाला सुकुंदर अपनी गिरफतारी के बाद पुलिस के सामने क्या खुलासा करता है संसनी के लिए मनोज वर्मा की रिपॉर्ट